गुड मॉर्निंग, मैं Dr. Danny Saxena. लीजिए आज मार्च मंथ के कुछ इम्पोर्टेंट डेज के ऊपर वीडियो लेकर आया हूँ। जानते हैं first of all first March 2022 में इस ईयर में महाशिवरात्रि फर्स्ट मार्च को पड़ी। माना जाता है कि फागुन की तेरस को भोले का ब्याह, इस दिन भोले का ब्याह या महाशिवरात्रि का त्यौहार मनाया गया। जानते हैं सेकेंड मार्च, सेकेंड मार्च को the nightingale of India Sarojini Naidu की मृत्यु हुई थी 1949 में। थर्ड मार्च विश्व श्रवण दिवस या वर्ल्ड हियरिंग डे मनाया जाता है और थर्ड मार्च को ही वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, विश्व वन्य जीव दिवस भी मनाया जाता है। फोर्थ मार्च, फोर्थ मार्च को वर्ल्ड ओबेसिटी डे मनाया जाता है, विश्व मोटापा दिवस। फिफ्थ मार्च, फिफ्थ मार्च को father of Indian air force कहे जाने वाले हमारे देश के एयर मार्शल सुब्रतो मुखर्जी का बर्थडे होता है। फिफ्थ ऑफ मार्च 1911 को आपका जन्म हुआ था। सिक्स्थ मार्च, सिक्स मार्च में हमारे देश के एक ऐसे रेवोल्यूशनरिस्ट, एक ऐसे क्रांतिकारी जिनका नाम अंबिका चक्रवर्ती था, उनकी मृत्यु हुई थी। सेवेंथ मार्च, सेवेंथ मार्च को सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन, जो कि हमारे हिंदी के लेखक, कवि, उपन्यासकार, साहित्यकार थे, उनका जन्म दिवस मनाया जाता है। एट्थ मार्च पंडित गोविंद वल्लभ पंत, जो कि उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री रहे, उनकी मृत्यु 1961 में हुई थी। सात मार्च को ही परमहंस योगानंद जी, जो पश्चिमी देशों में योग के जनक माने जाते हैं, उनकी मृत्यु 1952 में हुई थी। एट्थ मार्च, एट्थ मार्च को इंटरनेशनल विमेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। नाइन्थ मार्च, नाइन्थ मार्च को डॉक्टर नागेंद्र, जो भारत के प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार थे, उनका जन्म हुआ था 1915 में। टेंथ मार्च, टेंथ मार्च को सी आई एस एफ का राइजिंग डे माना जाता है, स्थापना दिवस। टेंथ मार्च को ही सावित्रीबाई फूले का निधन हुआ था 1897 में। एलेवेंथ मार्च एलेवेंथ मार्च को हमारे देश के उड़ीसा प्रांत के पुरी के रहने वाले एक मूर्तिकार सुदर्शन साहू जी का बर्थडे होता है या जन्म दिवस होता है। ट्वेल्थ मार्च ट्वेल्थ मार्च को महात्मा गांधी ने अपनी ऐतिहासिक साबरमती आश्रम से नमक सॉल्ट या डांडी मार्च स्टार्ट किया था और 6 अप्रैल को जाकर ये फिनिश हुआ था। यह डांडी मार्च कहीं ना कहीं सविनय अवज्ञा आंदोलन का ही एक पार्ट था, या जिसे हम बोलेंगे सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट का एक पार्ट था। थर्टीन्थ मार्च थर्टीन मार्च को वर्ल्ड किडनी डे के रूप में मनाया जाता है। फोर्टीन्थ मार्च एस के के पोटेकट्टा, आप एक केरल के ज्ञानपीठ अवॉर्डेड लेखक हैं। आपका जन्म 14 मार्च 1913 में हुआ था। फोर्टीन मार्च को ही international day of action for rivers का डे भी माना जाता है। फिफ्टींथ मार्च फिफ्टींथ मार्च को वर्ल्ड डिसेबल्ड डे सेलिब्रेट किया जाता है, याद किया जाता है। वर्ल्ड कंज्यूमर डे और वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे भी फिफ्टींथ ऑफ मार्च को ही मनाया जाता है। Sixteenth March national vaccination day, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस और इसके साथ साथ मिजल्स इम्यूनाइजेशन डे, खसरा प्रतिरक्षण दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है। सेवनटीन्थ मार्च सेवनटीन्थ मार्च को होली इस साल रही और एटीन्थ मार्च को अगर हम देखें तो फाग या जिसे रंगोत्सव कहा जाता है वो मनाया जा रहा है। इसके साथ साथ एटीन्थ मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे के रूप में भी जाना जाता है और ordnance factory day, Indian ordnance factory day के रूप में भी एटीन्थ मार्च को जाना जाता है। नाइनटीन्थ मार्च नाइनटीन्थ मार्च को जेपी कृपलानी, जो कि एक पर्यावरण वृद्ध और राष्ट्रवादी और रिवोल्यूशनरी रहे, उनकी मृत्यु नाइनटीन्थ मार्च 1982 में हुई। ट्वेंटियथ मार्च ट्वेंटियथ मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस के रूप में मनाया जाता है और ट्वेंटियथ मार्च को ही विश्व गौरैया दिवस या वर्ल्ड स्पैरो डे के रूप में भी मनाया जाता है। Twenty first March twenty first March world forestry day के रूप में मनाया जाता है।
वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे भी ट्वेंटी फ़र्स्ट मार्च को मनाया जाता है और साथ साथ वर्ल्ड पोइट्री डे, विश्व काव्य दिवस भी ट्वेंटी फ़र्स्ट मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। Twenty second March world water day, विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ट्वेंटी थर्ड मार्च को शहीदी दिवस होता है। साथ साथ विश्व मौसम विज्ञान दिवस, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे भी होता है। शहीदी दिवस के रूप में हम जानते हैं भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जो बहुत बड़े क्रांतिकारी थे, उनको समय से पूर्व धोखे से फांसी दे दी गई थी। Twenty fourth March twenty fourth March को वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे, विश्व क्षय रोग दिवस के रूप में मनाया जाता है। ट्वेंटी फिफ्थ मार्च गणेश शंकर विद्यार्थी, जो कि एक बहुत बड़े क्रांतिकारी और एक पत्रकार थे, उनका निधन हुआ था, उनकी हत्या हुई थी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 1931 में। ट्वेंटी सिक्स मार्च ट्वेंटी सिक्स मार्च को महादेवी वर्मा, जो कि हिंदी की एक बहुत बड़ी लेखिका रहीं, 26 मार्च 1907 में आपका बर्थडे होता है। 27 मार्च 27 मार्च को वर्ल्ड थिएटर डे, विश्व रंगमंच के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। 28 मार्च 28 मार्च को गोरख प्रसाद, जो कि एक गणितज्ञ और हिंदी विश्वकोश के संपादक रहे, उनका जन्म होता है। 1896 में आपका जन्म हुआ था। 29 मार्च 29 मार्च को सिपाही मंगल पांडे के उस कृत्य के रूप में याद किया जाता है जबकि फिरंगियों के खिलाफ आपने फर्स्ट टाइम आवाज़ उठाई। थर्टीएथ मार्च थर्टीएथ मार्च को दलाई लामा 1959 में तिब्बत छोड़कर भारत में आए और भारत में उन्होंने शरण ली। Thirty first March thirty first March को गुरु अंगद देव जी का जन्म दिवस मनाया जाता है पूरे विश्व में। मैं Dr. Danny Saxena आशा करता हूँ कि इस छोटे से वीडियो से निश्चित रूप से आपको कोई ना कोई जानकारी ऐसी अवश्य मिली होगी जो आपकी लाइफ में आगे भी काम आएगी। Thank you.